एक दो सवाल हम ले लेते हैं लखनोस से शीनल जैन है वो यह पूछ रही है कि वो पिछले तीन साल से एंक्योजिंग स्वांजिलाइटिस की समस्यप से जूज रही है इसके बज़े से उनकी आखों की लाली और काफी दर्द आखे लाल रहती हो और साथ ही काफी दर्द रहता की हड़ी ऐसे आगे क्यों रशी जुकने लगती है और धीरे धीरे जैसे कुबडापन बोलते हैं आम भासा में वही अंग्रेजी में नाम एंक्लोजिंग स्वाइटिस है तो इसके लिए एक तो जब भी बैठी सीधी बैठने का भ्यास करें पोस्षर को ऐसे रखें जादा हमेशा ऐसे अपना पोस्षर अच्छा करें बैठने का एक बात दूसरा जो अभी हमने रीट के हड़ी के अभ्यास बताए इनको करें दूद में हल्दी शिलाजीत और यह मैंने बताया अश्रशिला के कैप्सूल अश्रगंधा और शिलाजीत दोनु इसके अंदर होते हैं यह हड्डियों के लिए जबरदस ओशधी होती है और बहुत ही ज्यादा उनके कोई प्रोब्लम है अंक्लोजिंग्स प्रॉलाइटिस की तो थोड़ी दिन चंदर प्रभावटी शिलाजीत रसाएं पीड़ान तक भी ले सकते हैं और रीट के हड्डियों को मजबूत बनान कि एक छोटी से डंडी ले करके इसके लुगदी बना करके पेश्ट बना करके और पानी में ले सकते हैं तो हड्डियां कितनी कमजोर हों कितनी रीट के हड्डि खराब हो गए यो ठीक हो जाती है इसमें ऐलिवेरा भी लाब करता है ऐलिवेरा का जो सुबह सम पीने से और गिलोई गिलोई तो कोरोना से ले करके मोटापे से ले करके डाइबटी से ले करके अर्थ्रैटिस से ले करके हड्डियों की मजबूती के लिए ये जो गिलोई नाम की उशदी है अशोगंदा की पीछे अमने रखी विये रोज बताते हैं ये भी रोज पीलिया करें सुब तो उससे दूर करने के क्या उपाएं योग के जरीया और साथी स्वामी जी एक और सवाल ले लेता हूं सुनीता कौशिक है उनका कहने कि कंदे के जोड़ों के लिए चक्रन और दर्द रहता है उनको 10-20 बार और फ्रोजन शोल्डर है सुनीता जी कि तो वह एक की बात है तो यह जो अभी अभ्यास बता रहे हम एक तो यह दूसरा यह जो बताई चुक्यां फिर यह तीसरा यह चोथा यह दोनों तरफ से पांचवा यह फिर चठा यह और सात्मा दोरो हाथ की मुठिया बंद करके अंगोठी से अंगोठी को मिला करके ऐसे सामने रखने और श्वास अंदर भरके ऐसे सामने हाथों को खुले लेकिन पिछी से अंगलिया नहीं खुल नहीं कि आंगलिया ऐसे मिली रहेंगे और यह करें और जो बाकी उपाई मनें बताए थे उनको भी साथ साथ करें दही चास नीबू अचाड टमाट्रों कोई खटाई ना खाएं और पानी अंदर भी ठंडा ना पिये थोड़ा गुनको ना पानी जिनको भी जोड़ों में दर्द है हड्डियां कमजोर है काफ़ा है अस्थमा है उनको ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए यह और सवाल आया है यह दर्शक है आदयत्य वह कह रहे हैं कि उनके कंधे में वेस्किलर ने है के देखा Sacramento 2020 से और अज़ित तरफ से एक दूसरा आराम अरब से यह करें हो और यदि बन पाएं तो धीरे alarm उनसे लग पाएगा, बाएं पैर नीचे, दाएं पैर उपर, दोनु तरफ से ऐसे गोमुखासन, जो पैर उपर हो ही हाथ उपर लिया, दूसरा हाथ पीछी से लिया, और ऐसे पकड़ लिया, ये गोमुखासन भी दीरे दीरे होगा, और दूद में जैसे मैंने बला था, सिलाजी, अश्रशिराय पीडान तक, त्रोद शांग गुकल, इसका सेवन करें, और ये दिवन सलोचन मिल जाये तो बहुत अच्छी बात है, इसको भी ले ले, तो उनके हड़ी के अंदर की कमजोरी 100% ठीक हो जाएगी, बलड एनरजी का सर्कुलेशन पूरा हो जाएगा, और ऐसी जो दर्द होते हैं, उसमें मैंने अभी बताया, पीडान तक जो तेल और ओइंटमेंट होता है, वो जबर्दस लाब करता है, और गिलो इस सुबह साम काढ़ा पीने से, किसी भी प्रकार कढ़ियों का दर्द हो, पूरा ठीक हो जाता है, इसलिए हमारे अईरवेद में जो पंच कर्म बोलते हैं, सिनेहन, स्वेदर, वेरेईचर, रोमान, यह सब भी बड़ा जबर्दस उसमें लाब करता है, दिन को ज़्यादा प्रोब्लम है, फ्रोजन सोल्डर बहुत ज़्यादा है, कहीं पर ज़्यादा ही दर्दे हैं, तो वो पंच कर्म भी करवा सकत उससे भी लाब होता है मिनाक्षी जी